नमस्ते मित्रों, आप सभी का UPSC IAS exams यानी कि तपस्वी IAS में बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा जो वीडियो लेक्चर है उसका टॉपिक है post Maurya period in north west India. आज हम इस वीडियो लेक्चर में जो मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद जो नॉर्थन वेस्टर्न इंडिया का जो पार्ट है वहाँ पर कैसी कैसी परिस्थिति, कौन कौन सा किंगडम है उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। उसमें हम देखेंगे कि जो ग्रीको इंडो ग्रीक जो किंगडम्स है उसके बारे में देखेंगे, साथ ही साथ जो इंडो सिथियंस यानी कि जो शक साम्राज्य है उसके बारे में भी जानेंगे, साथ ही साथ इंडो पार्थियन यानी कि जो पहलव और वेस्टर्न क्षत्रप, और उसके बाद देखेंगे कुषाण साम्राज्य है उसके बारे में आज हम इस वीडियो लेक्चर में डिवाइड करेंगे। ये जो पोस्ट पोस्ट मौर्यन पीरियड है उसको पहले दो जो हिस्ट्री है उसमें दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, जिसमें पहला है post Maurya period in central और सदर्न इंडिया। ये सेंट्रल और सदर्न इंडिया वाले पार्ट में उस वक्त शुंग साम्राज्य, कण्व शुंग साम्राज्य और सातवाहन साम्राज्य है उनकी बोलबाला थी। और उसके बाद देखें तो जो नॉर्थन वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पर मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद जिन्होंने वहाँ पर राज किया तो वो है इंडो ग्रीक्स और ये जो सीथियंस यानी कि जो शक है उन सब ने इस वाले पार्ट में राज किया है। तो सबसे पहले देखते हैं कि जो इंडो ग्रीक किंगडम है उसके बारे में देखते हैं। आप सबसे पहले देखिए कि ये जो इंडो ग्रीक किंगडम है उसका भारत में उस वक्त जो फैलावा है उस कितना था उस वक्त देखे तो सदर्न पार्ट, सदर्न वाला जो पार्ट है वहाँ पर सात जो सातवाहन से एम्पायर है गौतमीपुत्र सातकर्णी वाला, वो एम्पायर वहाँ पर राज कर रहा था। अमरावती का इस सदर्न वाले पार्ट में राज था। वही जो मगध वाले पार्ट में देखे और सेंट्रल इंडिया वाले पार्ट में देखे तो वहाँ पर शुंग साम्राज्य है, पुष्यमित्र शुंग और शुंग राजवंश और कण्व राजवंश है, उस सब का राज इस सेंट्रल इंडिया वाले पार्ट में था। वही सबसे पहले भारत ने जो कोई फॉरेन इन्वेजन जो देखा है सिकंदर के बाद तो वो है ये ग्रीको बैक्ट्रियन जो किंगडम है, वहाँ उन्होंने यहाँ पर अपना जो साम्राज्य है वो फैला जो फैलाया है। उसकी भी एक वजह है, क्योंकि अब देखें तो सबसे पहले जो इंडो ग्रीक किंगडम है उन लोगों ने सबसे पहले ये जो तक्षशिला है और साथ ही साथ यहाँ पर गांधार और कंबोज है, ये जो जनपद थे वहाँ पर ही उन्होंने पहले अटैक किया। क्योंकि उस वक्त आप देखें तो पाटलिपुत्र की पहुँच वो इंफ्रास्ट्रक्चर और कम्युनिकेशन की वजह से इतनी नहीं थी, या फिर कहे तो जो पाटलिपुत्र में उसके बाद अशोक सम्राट के बाद जो कोई रोल्स आए तो वो उतने वीक वीक हो सकते हैं, क्योंकि उनकी पहुँच यहाँ तक नहीं थी, ना ही सातवाहन की पहुँच उस वक्त उतनी थी कि ये जो हमारा नॉर्थन वेस्टर्न पार्ट है उसकी रक्षा कर कर सके। इसलिए भी ये जो ग्रीको बैक्ट्रियन जो राजा जो जो राजा है, रूलर्स है, उनको ये मौका दिखा और उन लोगों ने हमारे जो नॉर्थन वेस्टर्न पार्ट जैसे कि पंजाब है, गांधार है, अभी प्रेजेंट डे अफगानिस्तान देखे, पाकिस्तान देखे और सौराष्ट्र वाला जो पोर्शन है, ये जो हमारी टेरिटरी है, उस पर इन सब लोगों ने कब्जा कर लिया था। तो आप देखे देख सकते हैं कि जो इंडो ग्रीक किंगडम है वो मेनली कहाँ पर उनकी टेरिटरी कहाँ पर है, उसमें जो मथुरा है वहाँ वो पार्ट आ जाता है, साथ ही साथ जो उज्जैन वाला पार्ट आ जाता है, ये सौराष्ट्र वाला भी पार्ट उसमें आ जाता है। साथ ही साथ देखे तो ईरान का भी कुछ हिस्सा जो मौर्य साम्राज्य का हिस्सा रहा है वो, साथ ही साथ पाकिस्तान और अफगानिस्तान वाला जो एरिया है वो इन सब जो इन सब एरिया को मिलाकर ही ये जो इंडो ग्रीक किंगडम है वो बने थे। अब देखते हैं कि जो इंडो ग्रीक किंगडम है उसके बारे में पहले ऐतिहासिक जो तथ्य है उसके बारे में देखते हैं। जो इंडो ग्रीक पहले आप देखें तो जो ग्रीक लोग हैं उनको हमारे संस्कृत लिटरेचर और प्राकृतिक लिटरेचर उसमें उनका नाम का उल्लेख किया गया है। संस्कृत में उसको यवन कहा गया है और प्राकृत लैंग्वेज में उसको योना कहा जाए, योना कहा गया है। शायद ये शब्द जो यूनान है उसके ऊपर से ही ये शब्द बनाया होगा, ऐसा विद्वानों का मानना है। साथ ही साथ अब देखें तो ये इंडो ग्रीक किंग क्यों कहलाता है, क्योंकि वो लोग हैं उन्होंने हमारी जो टेरिटरी है बैक्टीरिया से अलग होकर हमारी जो टेरिटरी है डिफरेंट जो पॉलिटिकली भी वो बैक्टीरिया से अलग थे, इंडिपेंडेंट किंगडम है वो हमारी टेरिटरी में बनाए हैं, इसलिए उसको ग्रीको जो ग्रीको बैक्टीरियन किंगडम है उसके बजाय जो नए जो साम्राज्य हमारी टेरिटरी में बनाए उसको इंडो ग्रीक किंगडम्स कहा जाता था। सबसे पहले ये हेलेनिस्टिक या फिर जो ग्रीक किंगडम से उन लोगों ने कहाँ राज किया, उन लोगों ने पहले बैक्टीरिया में राज किया। जो बैक्टीरिया है वो हिंदुकुश पर्वतमाला और ऑक्सस यानी कि जो अमुदरिया रिवर है ये ये है बैक्टीरिया, ये यहाँ पर पहले उन्होंने अपना जो किंगडम है ये जो हिंदुकुश पर्वतमाला है वहाँ से लेकर जो ये अमुद अमुदरिया यानी कि जो पहले उसको लेटिन में ऑक्सस कहा जाता था, ये जो अमुदरिया वाला जो उसके बीच का जो एरिया है वहाँ पर उसका जो किंगडम बनाया गया उसको कहा गया जो ग्रेको बैक्ट्रियन किंगडम कहा गया। और वहीं से ही ये गांधार है, काबुल है, इन सब जगहों के ऊपर वहाँ पर वीक रूलर आए तो इसलिए भी वो लोग हैं वो आगे वहाँ से बढ़े हैं। तो अब देखते हैं कि ये जो ग्रीक वो बैक्टीरिया है वो पहले कौन थे, बैक्टीरिया के जो ग्रीक रूलर थे, जो जो सबसे पहला जो ग्रीक रूलर थे वो कौन थे, वो इस सेल्यूसिड एम्पायर अलेक्जेंडर का जो अलेक्जेंडर के बाद का जो वेस्ट एशिया वाला पोर्शन है वहाँ पर जो सेल्यूसिड एम्पायर बना था अलेक्जेंडर के एम्पायर के ऊपर ही, तो उसका एक क्षत्रप था, क्षत्रप है वो वहीं पर बैक्टीरिया में रूल करता था। काफ़ी सालों तक ऐसा रहा, लेकिन उसके बाद जो डायोडोटस वन है जो कि एक उसका एक सरदार था, उसने सेल्यूसिड से सेल्यूसिड जो राजा है उनके खिलाफ विद्रोह कर दिया और अपना खुद का एक इंडिपेंडेंट किंगडम है वो बनाया गया है। तो और वहीं जो राजा है उन्होंने हमारी जो इंडियन टेरिटरी जो कैप्चर करके उसके साम्राज्य में मिला ली थी, तो इसीलिए इसीलिए ये सब है उसको इंडो ग्रीक रूलर्स कहा जाता है। सबसे पहले देखो जो ऐतिहासिकली भी देखे तो ग्रीक सेटलमेंट्स की शुरुआत होती है जब ये पर्शियन इन्वेजन, जब ग्रीस के ऊपर पर्शियन इन्वेजन लाए गए फिफ्थ सेंचुरी बीसी में, तब जो ग्रीक सेटलमेंट्स है उनकी शुरुआत होती है इस बैक्टीरिया वाले रीजन में। वहीं से भी वहीं से वो आगे बढ़ बढ़ के जो गांधार और नॉर्थन वेस्टर्न पार्ट है इंडिया का, वहाँ पर अपना साम्राज्य का फैलावा वो वहीं से करते हैं। और देखें तो उन लोगों ने हमारे नॉर्थन वेस्टर्न पार्ट है उसमें तकरीबन डेढ़ सौ साल तक वहाँ पर राज किया और उसमें भी दो ऐसे हाउस थे, दो ऐसी डायनास्टीज थी, दो ऐसी लाइनेज थे, उन, उन्होंने ऐसे राज किया। उसमें पहला है यूथेडेमस और दूसरा जो हाउस है उसको यूक्रेटाइट्स कहा जाता है। और सबसे पहला राजा जिन्होंने इंडो ग्रीक राजा जिन्होंने इंडिया के ऊपर इंडिया के ऊपर हमला करने की कोशिश की, इंडिया की टेरिटरी कैप्चर करने की कोशिश की, वो था एंटीओक्स टू। और हेलेनिस्टिक सेल्यूसिड किंगडम है उसका एक वो राजा था, उसने इंडिया के जो खिलाफ एक मिलिट्री कैंपेन चलाया और वहीं के एक प्रिंसिपालिटी है काबुल की, जो छोटा सा किंगडम था उसके राजा थे किंग सुभग सेन, उसको two, two, two O six, around two O six B C में उसको हराया। और वहीं से ही ये ग्रीक लोगों का जो कैंपेन है, ग्रीक रूलर्स के जो कैंपेन टुवर्ड्स इंडिया, उसकी शुरुआत वहीं से ही होती है। जो उसके बाद जब वो पीक पर था तो कौन-कौन से एरिया वो कैप्चर थे Indo Greek Kingdoms में, तो आप देखें तो तक्षशिला है, ये बगराम है, ये और साथ ही साथ ये जो राजपूताना वाला एरिया, सौराष्ट्र वाला एरिया और साथ ही साथ पाकिस्तान वाला और कश्मीर वाला जो एरिया है वो सब उस वक्त जब इंडो ग्रीक किंगडम अपने पीक पर था वहाँ ये सब है वो उसका ही पार्ट थे। जो सब उसके बाद अब देखें तो प्रॉपरली अब देखते हैं हमारे जो एविडेंसेस मिले हैं उससे पता चलता है कि सबसे पहला जो कोई रूलर था जिसने इंडिया के ऊपर प्रॉपर अटैक किया वो था डेमेट्रियस, जो कि यूथेडेमस वन का पुत्र था। उसने ही इंडिया को प्रॉपरली इन्वेट किया। और और जो ये गांधार वाला जो जब जहाँ पर मगध का उतना कंट्रोल, उसके बाद पाटलिपुत्र का उतना उतना कंट्रोल है वो उसके ऊपर नहीं था, तो इसलिए भी डेमेट्रियस के लिए ये सब एरिया है वो कैप्चर करना आसान हो गया। और उसने ज़्यादा टेरिटरी कैप्चर करने के लिए अपोलोडोटस और मिनेंडर जो उसके दो जनरल थे उसको ज़्यादा कॉन्क्वेस्ट के लिए इंडिया में भेजा गया। अपोलोडोटस है उसने सिंध और उज्जैन वाला एरिया है उसने वहाँ पर मार्च की मिलिट्री कैंपेन चलाया और कैप्चर किया। और वहीं मिनेंडर जो कि Indo Greek kingdom, Indo Greek kingdom का मोस्ट पावरफुल राजा था और वेल नोन राजा था, तो उसने मथुरा है वहाँ तक उसका जो कैंपेन है मथुरा तक चलाई और उसने पाटलिपुत्र तक कैप्चर करने की कोशिश की। लेकिन वहाँ पर जो पुष्यमित्र शुंग है उसके पर उसके जो पोते हैं वसुमित्र, क्योंकि बाद में वो सम्राट बने, वसुमित्र ने ही इस मिनेंडर की मिलिट्री कैंपेन है उसको रोका और उसको वापस गांधार जाने को मजबूर कर दिया। और अब उसके बाद इंडियन हिस्ट्री में भी ये इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाता है कि सबसे पहला जो कॉइन्स है वो उसकी शुरुआत है वो इस ग्रीक लोगों ने ही की थी। और उसके जो कॉइन है उसमें प्राकृत में लिखा गया साथ ही जो खरोष्टी स्क्रिप्ट है उसमें उसके जो कॉइन्स है वो लिखे गए और उसमें पहला ऐसा अपने जो मुख मुद्रा है वो पहले ऐसे ग्रीक और शक शासक ही है जिन्होंने जो कॉइन्स है उसमें अपने जो मुख है वो छपवाने की शुरुआत की थी। और उसके जो कॉइन्स है उसको हेराकल्स कहा गया है। उसकी जो कैपिटल है उसको साकल या फिर सियालकोट आप कह सकते हैं। मॉडर्न डे पाकिस्तान का जो सियालकोट है वो उनकी Indo Greek Kingdoms की कैपिटल रही होगी। अब देखें तो जैसे जिन जो हमारी टेरिटरी कैप्चर की साथ ही साथ हमारा जो कल्चर है उसको भी वो कनेक्शन में आ गए, तो इसलिए भी हमारा जो कल्चर है उसने इन इंडो ग्रीक रूलर्स को काफ़ी अफेक्ट किया, पॉलिटिकली भी अफेक्ट किया और साथ ही साथ कल्चरली भी अफेक्ट किया। तो इसलिए काफ़ी ऐसे जो इंडो ग्रीक राजा है उन उन सब के ऊपर हमारे जो कल्चर का प्रभाव पड़ा। इसी के तौर पर यह जो मिनेंडर है वो बाद में बुद्धिस्ट बन गया। मिनेंडर के अलावा काफ़ी ऐसे जो राजा थे वो भी बुद्धिज्म के प्रभाव में आ गए थे। वो डेमेट्रियस है, उसके बाद उसका जो, जो सक्सेसर है वो है मिनेंडर, जो कि इंडो ग्रीक किंगडम का सबसे पावरफुल राजा था और most famous ruler of Indo Greek kingdoms. उसको मिनेंद्र और मिलिंद भी कहा गया है। पाली लिटरेचर है उसमें उसको मिनेंद्र और मिलिंद के नाम से भी जाना जाता है। और जो स्ट्रेबो है उन, उनकी माने उसके जो कुछ रेफरेंसेस है उसकी माने तो ये जो बैक्ट्रियन ग्रीक्स है उन्होंने इंडिया की जितनी टेरिटरी कैप्चर की है उसमें सबसे ज़्यादा जिसने टेरिटरी कैप्चर की है वो है ये मिनेंडर, मिनेंडर या फिर मिलिंद। ये मिनेंडर ही है जिसने इंडिया की मोस्ट ऑफ जो मिलिट्री कैंपेन है वो इसके द्वारा ही चलाए गए हैं। He probably advanced beyond, beyond the Hypanis यानी कि Beas as far as the river Emos और Ismos usually identifies as Yamuna. Yamuna river तक उसका जो साम्राज्य है, उसका जो मिलिट्री कैंपेन है उसने यमुना रिवर तक फैलाया था। उसका साम्राज्य है वो प्रोबेबली मथुरा तक उसका साम्राज्य है वो फैला था। और उसका जो किंगडम है वो काबुल से लेकर मथुरा है वहाँ तक उसका किंगडम है वो फैला था, जो कि काफ़ी एक बड़ी टेरिटरी उसके अंडर थी। और बाद में जो है उसने जो बुद्धिज्म है उसको नागसेन के प्रभाव, एक जो बुद्धिस्ट मॉन्क थे नागसेन, उसके प्रभाव में आकर वो जो है वो बुद्धिज्म अपना लिया। और ये मिनेंडर और नागसेन के बीच जो प्रश्नावली चली थी उसको मिलिंद पद्मो नाम की एक बहुत ही बड़ी किताब जो लिखी गई है। और ये, ये इन दोनों के बीच का जो बुद्धिज्म के ऊपर जो प्रश्नोत्तरी हुई है उस, उसको ये मिलिंद पद्मो कहते हैं। और उसके कॉइन्स है उसमें भी बुद्ध धर्म का प्रभाव पड़ा है। जो धम्म चक्र है वो उसके कॉइन्स के ऊपर उसने एनग्रेव किए गए हैं। और मिनेंडर की मृत्यु के बाद उसका जो सक्सेसर है वो स्ट्रेबो प्रथम बना। और स्ट्रेबो प्रथम के बाद जो हाउस चेंज हुआ उसमें है एंटी अल्सिडास, जो कि यूक्रेटाइट से बिलोंग करता था, उसने ही एक जो एम्बेसडर है उसको है, जिसका नाम था हेलियोडोरस, उसको भागभद्र भागभद्र जो कि शुंग राजा था उसके जो दरबार है वहाँ पर भेजा। तो इसीलिए भी आप देख सकते हैं कि दोन, इन दोनों के बीच डिप्लोमेटिक रिलेशन भी काफ़ी जो वो लोग है वो मौर्य जो ये पाटलिपुत्र साम्राज्य है उसके उसमें अपना जो राजदूत है वो वहाँ पर भेज देते। और ये जो हेलियोडोरस है उसी ने ही ये जो बेसनगर पिलर जो विदिशा भिलसा यानी कि जो विदिशा है उसके पास ये जो बेसनगर पिलर है वो बनाया है जो कि वासुदेव को डिवोटेड था। और उससे आप कह सकते हैं कि ये लोग हैं वो हमारी इंडियन सिविलाइजेशन और कल्चर के काफ़ी प्रभावित हुए थे। शायद इसलिए भी ये लोग हैं वो हमारे इंडियन जैसे नाम भी रखते थे। साथ ही साथ जो इंडियन गॉड है जो बुद्धिज़्म में कन्वर्ट हुए, साथ ही साथ दूसरे जो राजा है उन लोगों ने इंडियन गॉड की जो हमारी जो उपाधियाँ है वो भी लोग है वो धारण करने लगे थे। और उसके बाद जो last known Greek kings were Hippostratos और हर्मेयोस, जो कि मोगा और कुजुल कडफिस द्वारा इन दोनों को डिफीट किया गया है। और इसके बाद जो ये इंडो ग्रीक जो साम्राज्य है उसमें ये मोगा यानी कि जो शक, पहला शक वेल नोन रूलर था, उसने ये जिसको मोइस भी कहा जाता था, उसने ये कुछ टेरिटरी है इंडो ग्रीक किंगडम की वो शक साम्राज्य में फैला ली, मिला ली। साथ ही साथ जो कुजुल कडफिसिस है जो कि कुषाण जो कुषाण डायनेस्टी है उसका फाउंडर था, उसने भी थोड़े बहुत जो टेरिटरी है वो अपने में मिला ली। तो इस तरह से ये जो इंडो ग्रीक किंगडम्स है वो मिनर मिनेंडर के बाद पूरा डिक्लाइन हो गया। अब देखते हैं इंडो सिथियंस यानी कि जो शक शक लोग है उसके बारे में देखते हैं। फर्स्ट सेंचुरी बीसी में जो गांधार वाला एरिया है वो शक रूल द्वारा, शक शासक है उसके द्वारा ही वो एरिया है वो रूल किया जाता था। उसमें भी ये जो शक है उस, उसको हिस्टोरिकली भी उसका एविडेंस मिले है। उसमें जैसा कि जो रामायण है उसमें महाभारत और पतंजलि का जो महाभाष्य है उसमें भी इन यवनों के साथ साथ इस शक लोग है उसका भी मेंशन किया गया है। उसको शक और पहलव दोनों के रूप में उन दोनों को मेंशन किया गया है। और साथ ही साथ इन एपिक के साथ साथ अब देखें तो पुराण है जिसमें हरिवंश पुराण, उसमें भी उसको ये जो शक लोग है उसके बारे में दिया गया है। साथ ही साथ जो मार्कंडेय पुराण है उसमें भी, और कालकाचार्य कथा कथानक और उसमें भी उनके बारे में दिया गया है। साथ ही साथ जो समुद्रगुप्त की जो प्रशस्ति है, प्रयाग प्रशस्ति, उसमें भी सब शक लोगों के ऊपर टिप्पणी की गई है। और मथुरा लाइन इंस्क्रिप्शन है उसमें भी जो हिस्टोरिकल एविडेंस है वो इन सब जगहों से मिलते हैं। और ये लोग कौन थे? ये लोग थे शक लोग थे, nomadic tribe originally lived in Central Asia. Central Asia में रहने वाली एक ये नोमेडिक ट्राइब थी और वहीं से ही अपना जो किंगडम है वो बढ़ाते गए और वहीं से ही जो शक साम्राज्य है उसकी शुरुआत होती है।
और काफ़ी ऐसे जो हिस्टोरियन है उसका मानना है कि ये जो शक लोग है वो ये जो स्किथी है, स्किथी लोग थे मध्य एशिया के, सेंट्रल एशिया के, उसकी एक जनजातियों का एक समूह है और उसके वहाँ से वो तब भागे जब जो चीन के जो हुन है उन लोगों ने इसके ऊपर आक्रमण किया तो ये लोग है वो वहाँ से भाग गए थे और वहाँ से ही सेंट्रल एशिया से ही वो बैक्ट्रिया है वहाँ आए और बैक्ट्रिया के उसका वहाँ पर अपना जो किंगडम है वो वहाँ पर उन्होंने फैलाया और वहीं से हिंदू कुश पर्वतमाला के मार्ग से ही वो उन्होंने भारत है वहाँ भारत में प्रवेश किया और बैक्ट्रिया के जो और साथ ही साथ जो इंडो ग्रीक किंगडम है उसके ऊपर अटैक करके उसका जो किंगडम है उसके ऊपर बार बार आक्रमण करके उसका जो किंगडम है वो पूरी तरह से वो बर्बाद कर दिया था। ऐसा कुछ जो इतिहासकार है उसका मानना था। और जो अर्लियर शक किंगडम है वो वहीं से ही उनकी जो शुरुआत है वहीं से ही होती थी। और जब जो एरिया वहाँ पर उन्होंने जो पहला किंगडम बनाया था उसको चीनपिन, चीनी भाषा में उसको चीनपिन कहा गया है। काफी जो चीनी सोर्सेज है उसमें इस सब जगहों को चीनपिन कहा गया है। और अब देखें और उन लोगों ने जहाँ पर जो साम्राज्य फैला था उसमें भारत का एक बहुत ही बड़ा पार्ट उसमें आ जाता है। उसमें जो सौराष्ट्र वाला पार्ट है वो साथ ही साथ जो मथुरा है, तक्षशिला है और जो कुछ कुछ हिस्सा ईरान और पाकिस्तान का, अफगानिस्तान और पाकिस्तान का भी हिस्सा कुछ इसमें आता है। ये जो शक लोग थे, ये जो मीना नगर है वो उस वक्त के शक साम्राज्य की कैपिटल थी, ये भी आपको याद रखना है। और अब देखें तो जो मेन लोग थे, माफ कीजिएगा, ये जो शक लोग थे ये उन्होंने जब बैक्टीरिया के ऊपर आक्रमण किया और उसके बाद उन्होंने ध्यान अपना लगाया पार्थिया का जो पार्थियन एम्पायर है उस वक्त वहाँ पर। लेकिन वहाँ का जो राजा था मिथ्रिडेट्स मिथ्रिडेट टू पार्थिया, उसकी जो पावर थी वो काफ़ी वो काफ़ी पावरफुल राजा था, इसीलिए वहाँ पर उनके डिफीट मिली और वहीं से ही इन्होंने इंडिया के ऊपर फोकस करना शुरू कर दिया, क्योंकि इंडिया वो पहले से ही ये जो तक्षशिला और ये जो नॉर्थन वेस्टर्न पार्ट है इंडिया वाला वो पहले से ही थोड़ा वीक था, मगध और पाटलिपुत्र के कंट्रोल में नहीं था, तो इसलिए भी लोगों ने वहाँ पर फोकस किया। और उसके बाद जहाँ वहाँ जो Indo Greek Kingdoms थे उसको वहाँ वहाँ से हटाकर अपना खुद का वो साम्राज्य है वहाँ फैला फैला फैलाना है वो उन्होंने शुरू कर दिया था। अब वहाँ वो भारत में क्यों है उसका भी एक कहानी है। एक जो जैन श्रुति है उसके अनुसार जो जो राजा थे, जो जैन श्रुति के अनुसार एक जो जैनिस्ट मोंक थे उन्होंने ही शक लोग है उनको भारत के ऊपर आक्रमण करने के लिए उकसाया था, क्योंकि जो वो उज्जैन में रह रहे थे और वहाँ का जो राजा था गर्दभिल, उसके अत्याचारों से तंग आकर ही उन्होंने इस राज्य में चले गए और इन शक लोग है उसको इंडिया के ऊपर अटैक करने के लिए आमंत्रित किया था। और अभी देखें तो उन लोगों ने वहाँ यहाँ आकर भी अपना जो साम्राज्य है वो फैलाया। साथ ही साथ अब देखें तो उन्होंने हमारी जो सिविलाइजेशन है, कल्चर है, उसको भी अडोप्ट किया और अपने आप को वो महाराजा और राजा राजेश्वर ऐसे जो हमारे पहले जो राजा जो टाइटल अपने आप को देते थे वो लगाने लगे। साथ ही साथ जो अपने जो कॉइन्स है उसमें भी काफ़ी बदलाव आया। उन्होंने जो जो ग्रीक रूल रूलर है उसके विपरीत शक लोगों ने अपने खुद के जो सिक्कों जो कि बेसिलस बेसिलियन शैली से बनाए जाते थे, जिसमें जो प्राकृत है उसमें महाराजा और राजराजेश्वर ऐसा लिखा जाता था। उससे हमें ये पता चलता है कि वो भी पहले जो Indo Greek Kingdoms है उनके साथ साथ ये लोग भी हमारे इंडियन सिविलाइजेशन और इंडियन कल्चर में प्रभाव में आकर वो खुद ही वो बदलने लगे थे। अब देखते हैं कि जो शक रूल है उसकी शुरुआत कब होती है। शक रूल है पहला जो वेल नोन शक रूलर है उसको मोगा या फिर मोस या फिर महा महाराय ऐसा भी कुछ जो किताब है उसमें लिखा गया है। और वो ये जो मोस या फिर मोगा है उसने ही जो गांधार गांधार से लेके west to the Indus from Indo Greek ruler Artemidorus Artemidorus से इसने ही ये जो टेरिटरीज है वो कैप्चर की थी। Numismatic evidence suggest that the Maurya ruled over territories from eastern Afghanistan to Gandhara, यानी कि जो काफ़ी ऐसे जो न्यूमिस्मेटिक एविडेंस मिले उससे पता चलता है कि जो मौस है उन्हें जो ईस्टर्न अफगानिस्तान वाला एरिया है वहाँ से ये जो है गांधार वहाँ से वो रूल करते थे। और उनकी जो कैपिटल है वो सिरका भी काफ़ी रही होगी। पहले जो मीन नगर है वहीं का कुछ समय तक उनकी कैपिटल रही थी, लेकिन बाद में वो सिरकाप या फिर सिर सिरगाप, उसको सिरगाप या फिर सिरकाप कहा जाता है, वो उनकी कैपिटल रही होगी। और उन्होंने large number of copper coins and few silver coins issued by a Shaka rulers, उन्होंने ही ये जो मौस है उसने काफ़ी मात्रा में ये जो कॉपर कॉइन्स और सिल्वर कॉइन्स है उसको अपने साम्राज्य में उसने बनवाए हैं। Updated proper plate inscription found in Takshashila capital of Maurya mentions the enshrined of some relics of Shakyamuni Buddha in stupa and the construction of Sangh Sangharama by one Patika. जो पतिका लोग हैं ये ये उसके शायद वो क्षत्रप ही रहे होंगे। काफी ऐसी जो किताब है उसमें क्षत्रप को, पतिका को क्षत्रप कहा गया है। उसमें जो प्रॉपर कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन है तक्षशिला, जो कि मौज की पहले वो राजधानी हुआ करती थी। और शुरुआत शुरुआती दौर में ये तक्षशिला है वहाँ से वो शासन करता था। उसके जो क्षत्रप है पतिका, उसने ही ये जो शाक्यमुनि बुद्ध है उसके लिए जो स्तूप है वो बनवाए थे। और मौज के बाद जो राजा बना वो था एजिस वन, एजिस वन या टू, उनको दोनों के ही एक साथ ही जोड़ा जाता है। ये जो एजिस वन और टू है उसको दोनों को ही एक साथ ही काफ़ी अच्छी किताब है उसमें मेंशन है वो किया गया है। उसने ये जो गांधार का थोड़ा बहुत एरिया और साथ ही साथ सिंह सिंध और सागर का जो दोआब है और तक्षशिला को वाला जो कुछ जो एरिया है वो उसने कैप्चर किए थे।
और एजिस है Agis annex the territory of last Indo Greek ruler Hippo Hippostratus after a long resistance. Hippostratus के साथ लड़ाई करके बाद में ही ये जो एजिस है उसने ये आखिरी जो इंडो ग्रीक रूल है उससे अपनी जो टेरिटरी है वो ले ली है। ये जो भीमरान कास्केट है वो जलालाबाद है, वहाँ से मिला है, उसमें काफ़ी मात्रा में एजिस है उसके कॉइन्स मिले हैं। और ये जो शक लोग है बाद में वो पांच ऐसी जो ट्राइब्स है उसमें डिवाइड हो गए थे। उसमें उसमें जो डिवाइड जो ये ब्रांचेस है उसको क्षत्रप या फिर महाक्षत्रप कहा जाता था। उसमें भी ये जो उज्जैन वाले जो ब्रांच है वो पावरफुल हुई और दूसरे जो क्षत्रप और महाक्षत्रप यानी कि जो वेस्टर्न महाक्षत्रप है वो, वो ब्रांच है वो भी पावरफुल हुई। बाकी जो दूसरी ब्रांचेस थे वो उतनी कैपेबल नहीं रही। बाद में जो पार्थियंस है उसके द्वारा ये कैप्चर की गई। जो शक डोमिनेशन है नॉर्थन वेस्टर्न पार्ट में वो पार्थियंस यानी कि जो पहलव है उसके द्वारा ये जो पार्थियंस है उसके द्वारा कैप्चर किया गया है। और ये लोग कौन थे? ये लोग ईरानियन पीपल थे जो कि शक लोगों के साथ काफ़ी ऐसी जो टैक्स और कैनोनिकल टैक्स उसमें किया गया है कि जो सब पार्थियन और ये जो सीथियन दोनों एक साथ ही वो रहते थे। जो संस्कृत टेक्स्ट है उसमें भी उनको शक पहलव के नाम से ही जाना गया है। उसका पहला जो राजा था उसका नाम था वेनोनोस, जो कि आर्कोसिया और सिस्तान वाले प्रांत में वो रा, राज करता था। और इसका भी एक वेल नोन राजा है जिसने नॉर्थन वेस्टर्न इंडिया के ऊपर राज किया है, उसका नाम है गोंडोफर्निस। जो ये गोंडोफर्निस है वो most powerful ruler of the Parthian life, Parthian dynasty का ये मोस्ट पावरफुल रूलर गोंडोफर्निस ही था। और ये गोंडोफर्निस इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि उस वक्त जो जीसस क्राइस्ट है और साथ ही साथ जो जो सदी है उसकी शुरुआत हो चुकी थी, तो गोंडोफर्निस है उसको सेंट थॉमस है उसके साथ भी रिलेट किया जाता था। सेंट थॉमस जो कि एक क्रिश्चियन धर्म प्रवर्तक थे, उन्होंने क्रिश्चियन धर्म को फैलाने, क्रिश्चियन धर्म की शुरुआत हो चुकी थी, तो क्रिश्चियन धर्म को फैलाने के लिए ये जो गोंडोफर्निस है उसकी जो राज दरबार है उसमें वो आया था और उसने यहाँ से जो भारत है उसमें क्रिश्चियन धर्म को फैलाने के लिए जो गोंडोफर्निस है उसके जो कोर्ट है वहां पर वो आया था। गोंडोफर्निस के बाद ये जो इंडो पार्थियन रूलर है वो कुषाण जो एम्परर है, पहला जो कुषाण शासक था कडफिसिस, उसके द्वारा है ये उसकी टेरिटरी है वो कैप्चर की गई है। तो ये पार्थियन रूलर है वो सिर्फ इसलिए ही सिर्फ इम्पोर्टेंट है क्योंकि उसने ये जो नॉर्थन वेस्टर्न पार्ट वाला इंडिया का पार्ट है, पंजाब और गांधार वाला एरिया है, उसके ऊपर उसने रूल किया था। साथ ही साथ जो गोंडोफर्निस है वो थोड़ा पावरफुल रूलर था, इसलिए भी शायद हमें इसको जानने के लिए थोड़ा जरूरी हो जाता है। उसके बाद देखें तो अब शक में जो ब्रांचेस पड़ गई थी उसमें सबसे पावरफुल थी वेस्टर्न क्षत्रप वाली जो ब्रांच थी, जो वेस्टर्न क्षत्रप है वो शक जो शासन है उसमें मोस्ट पावरफुल उसके बाद बन गई थी, क्योंकि उसने काफ़ी ऐसे एरिया थे उसमें जो वेस्टर्न क्षत्रप है उसने कैप्चर कर रखे थे। ये जो टाइटल है क्षत्रप, यानी कि जो गार्डियन, उसको गार्डियन कहा जाता है, गार्डियन ऑफ द लैंड, ये जो क्षत्रप है उसको बाहिस्तान इंस्क्रिप्शन है उसमें लिखा गया है। और ये जो क्षत्रप है उसकी भी दो ब्रांच है वेस्टर्न क्षत्रप की, उसमें पहला है क्षहराट और दूसरा है कर्दमाक। ये जो नहपान और ये सब है वो क्षहराट है और कर्दमाक से वो रुद्रदामन और ये सब है वो कर्दमाक थे। The non number of Kshaharat, Kaharat और चहराट फैमिली आर घातक, भूमक और नहपान। ये जो नहपान, घातक और भूमक, घातक और भूमक है, ये लोग है वो क्षहराट जो लाइन है उससे बिलिंग बिलोंग करते थे। और ये जो घातक है उसने मथुरा वाला एरिया है वहाँ पर ये रूल करता था। वहीं ये जो भूमक है उसने उज्जैन क्षत्रपी है वहाँ ये रूल करता था। और ये जो भूमक और नहपान उन दोनों है मिलकर ही बाद में ये जो उज्जैन और जो काठियावाड़ जो है वहाँ पर पूरा का पूरा जो एरिया है वो कवर कर लिया। और साथ ही साथ उन दोनों ने ही जो शक पावर है उसमें वेस्टर्न वेस्टर्न इंडिया वाले पार्ट में शक पावर की जो डोमिनेंस है उसने बनाने की शुरुआत की। इसने की ये जो भूमक और उसके जो पुत्र है नहपान उसने। पहले ये जो भूमक था वो क्षत्रप था, काठियावाड़ काठियावाड़ वाला रीजन है वहाँ सौराष्ट्र काठियावाड़ वहाँ का यह क्षत्रप था। और उसने ही और उसके पुत्र नहपान उन दोनों ने ही शक पावर है उसकी जो फैलाने की शुरुआत की। उसने वेस्टर्न डेक्कन साथ ही साथ नॉर्दर्न महाराष्ट्र और मालवा और काठियावाड़ वाला जो एरिया है उसने कैप्चर की। और इन सब जो एट के इंस्क्रिप्शन मिले हैं पांडुलेना, नासिक, जुन्नर और काले, उस सब में ये जो महाराष्ट्र वाला एरिया है उसमें लिखा गया है कि ये जो महाराष्ट्र वाला एरिया है ये ये नहपान और भूमक है उसके द्वारा ही डोमिनेट किया जाता था। और ये जो शक शक क्षत्रप है उन उन लोगों ने जो हमारे इंडिजिनस जो एम्पायर है सातवाहन एम्पायर, सातवाहन एम्पायर के साथ काफ़ी ऐसी जो लड़ाइयाँ है वो लड़ी है। ये जो शक क्षत्रप है उसके और सातवाहन के बीच काफ़ी सालों से लड़ाइयाँ होती रहती है। महाराष्ट्र वाले और हमारा वेस्टर्न इंडिया वाला पार्ट है उसको सौराष्ट्र और वेस्टर्न इंडिया वाला साथ ही साथ महाराष्ट्र वाला जो रीजन है उसको लेकर शक और सातवाहन है उसके बीच काफ़ी ऐसे कॉन्फ्लिक्ट हुए हैं। और नासिक इंस्क्रिप्शन और जोगलथम्बी हो, जोगलथम्बी जो कि नासिक के पास एक गाँव है वहाँ पर ये जो काफ़ी मात्रा में जो सिक्कों सिक्के मिले हैं उसके पता चलता है कि जो नासिक इंस्क्रिप्शन है उसमें भी लिखा गया है, साथ ही साथ जो सुगलथम्बी के जो है उसमें भी काफ़ी ऐसे जो सिक्के मिले हैं। उस सिक्कों में एक खासियत ये है कि जो नहपान है उसके सिक्का सिक्के मिले हैं, लेकिन उसके ऊपर जो गौतमी पुत्र सातकर्णी है उसके भी काफ़ी सिक्के हैं वो मिले हैं। और उसको नहपान के सिक्कों के ऊपर ही गौतमी पुत्र सातकर्णी ने अपनी मुद्रा छपवाई है। तो इसी से हमें पता चलता है कि ये जो नहपान है वो गौतमी पुत्र सातकर्णी द्वारा उसको डिफीट किया गया था। Nahapana was badly defeated by Gautamiputra Satakarni who annex southern province of Kshatrapa territory. और उसके जो सदर्न टेरिटरी वाला जो एरिया है जिसमें पहले ये जो गौतमीपुत्र सातकर्णी के जो पहले पूर्वज थे, पहले सातकर्णी प्रथम और उसके जो वेस्टर्न क्षत्रप के साथ जो लड़ाई हुई थी उसमें इन शकों ने सातवाहन को थोड़ा डिफीट किया था और महाराष्ट्र से अमरावती तक आने के लिए मजबूर कर दिया था। लेकिन जब गौतमीपुत्र सातकर्णी पावर में आया तो कि मोस्ट पावरफुल रूलर था, उसको अशोक और शुंग के पुष्यमित्र के बाद वो भारत का मोस्ट पावरफुल राजा बना था। तो इसने ही ये जो अपनी जो सातकर्णी और सातवाहन वंश की जो पहले प्रतिभा थी वो फिर से रिकंस्ट्रक्ट की और ये जो नहपान और दूसरे शक शासक है उसको बेडली डिफीट किया। Nahapana himself was overthrown by Gautamiputra Satakarni is proved by the testimony of Jugalthambi hoard which consist of Nahapan's own coins and coin restruct by Gautamiputra. जैसा कि मैंने कहा कि जो नहपान है वो गौतमीपुत्र द्वारा डिफीट किया गया था और इसके इसका जो पता है वो जुगलथंबी के जो सिक्के मिले वहाँ पर से पत, ये जो चलता है उसमें जो नहपान के जो उसमें ज़्यादा प्रतिशत जो सिक्के हैं वो नहपान के ही है, लेकिन साथ ही साथ दूसरे भी सिक्के मिले हैं, लेकिन कुछ जो नहपान के कुछ सिक्के हैं उसमें सातकर्णी की जो मूर्ति जो मुख मुद्रा है वो भी उसमें अंकित की गई है। और जो नहपान है उसके बाद जो क्षत्रप है उसको कर्दमक द्वारा उसकी जो लाइन है वो बदल गई और जो ये कर्दमक है उसका जो फाउंडर था वो चस्तान था। चस्तान जो कि जो उज्जैन वाला एरिया है वो उज्जैन जो क्षत्रपी है वहाँ का ये शासक था। और चस्तान है उसके बाद जो शासक बना वो था रुद्रदामन, जो कि मोस्ट पावरफुल राजा था, शक शासकों का मोस्ट फेमस और मोस्ट पावरफुल राजा था। और उसी ने ही वो अपने आप को महाक्षत्रप वो कहलाता था। ये भी आपको याद, पहले जो राजा थे नहपान वो सिर्फ क्षत्रप था, लेकिन ये ही अकेला ऐसा राजा था जो अपने आप को महाक्षत्रप है वो उसकी उपाधि वो ली हुई थी। और जो ये बात है वो जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन है उसे से ही पता चलती है कि उसने महाक्षत्रप है वो टाइटल है वो लिया था। It was defeated Satavahana king Satakarni for two, two times. जो ये जो रुद्रदामन है उसने सतकर्णी के जो सक्सेसर रहे उसका नाम तो नहीं पता, काफ़ी ऐसे उसमें भी मत मतांतर है। कुछ कहते हैं कि जो पुलोमा है वो है, लेकिन कुछ ऐसे कहते हैं कि जो सातकर्णी तृतीय है, सातकर्णी थर्ड, वो इसके द्वारा डिफीट किया गया था, लेकिन उसको, उसको छोड़ दिया क्योंकि ये जो रुद्रदामन है उसकी पुत्री का विवाह इस सातकर्णी के साथ हुआ था। रुद्रदामन है उसने सातकर्णी से ये जो मालवा, सौराष्ट्र, गुजरात, कोंकण और युद्धेय है ये सब एरिया है वो रुद्रदामन ने कॉन्कर किए थे। और इसी ने ही जो अशोक द्वारा जो सुदर्शन लेक जूनागढ़ में बनाया गया था उस आ, लोगों की वेलफेयर के लिए वहाँ की जो ड्रोट आती थी, जो दुष्काल की जो स्थितियाँ थी उसको निवारने के लिए जो अशोक ने ये जो रॉक जूनागढ़ लेक बनाई थी, सुदर्शन लेक, जो डिफीट हो गई थी, वो बाद में ये जो रुद्रदामन है उसी ने ही ये रिपेयर करवाई थी। Rudradaman was a great lover of Sanskrit और उसी ने ही ये जो संस्कृत है उसका भी एक बहुत ही बड़ा वो चाहक था। तो काफ़ी ऐसे जो संस्कृत जो स्कॉलर है वो अपने राज्य में अपनी जो कोर्ट है उसमें वो बिठाता था। Rudradaman one was success successed by seven rule. उसके बाद कोई ऐसा जो राजा है वो मजबूत राजा नहीं आया, सब जो राजा है वो रुद्रदामन के बाद वीक ही आए। उसके बाद सेवन राजा बने, लेकिन जो लास्ट नॉन राजा है वो रुद्रसिंह टू है, जो कि 388 एडी के आते वक्त वो रूल करता था। और ये जो बाण हर्षचरित का जो बाण है, जो बाण बाण भट्ट का जो हर्षचरित जो की कृति है उसमें भी लिखा गया है, उसमें लिखा गया है कि ये जो रुद्रसिंह टू है, थर्ड है, वो गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वारा ही ये उसको डिफीट किया गया। और जो सौराष्ट्र और वेस्टर्न एरिया जो एरिया थे वहाँ पर जो शकों का राज था, काफ़ी सालों से जो शकों का राज था वो गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वारा ही ये शकों की जो डोमिनेंस है वो खत्म की गई और उनकी जो टेरिटरी है वो बाद में गुप्त जो गुप्त एम्पायर है उसमें मिला ली है। अब देखते हैं कि कुषाण है, कुषाण के बारे में देखते हैं। जो कुषाण भी एक वो एक जो एपिग्राफी और न्यूमिस्मेटिक सोर्स है इंडिया के और सेंट्रल एशिया और कुए क्यूई सांग यानी कि जो चाइनीज रिसोर्स है उसके मुताबिक ये लोग है वो एक ट्राइबल कॉन्फेडरेसी थी, जो कि जो सेंट्रल एशिया है वहाँ पर ये लोग जो अपनी कॉन्फेडरेसी है वो वहाँ पर वो रहते थे और अपना सेटलमेंट था और उसको यूएची चाइनीज सोर्सेस में उसको यूएची कहा गया है। और ये जो कुषाणा है वो यूएची की एक जो सेंट्रल एशिया वाली जो ट्राइब है वहाँ पर जो सेटलमेंट थे उसको ही एक, एक ब्रांच थी, उसी को ही कुषाण कहा गया है। और कुषाण है वो पहले जो जो फाइव ट्राइब थी जो कि यूएच यूएची ट्राइब डिवाइड किया गया था उसमें भी उस उसमें से एक ये कुषाण ट्राइब थी। और ये जो कुजुल कडफिसिस है वो भी इस कुषाण डायनेस्टी का फाउंडर है, उसी ने ही ये जो पांचों के पांचों जो डिवाइड हो गई थी यूएची ट्राइब उसको एकत्रित किया और उसी ने ही ये जो कुषाण एम्पायर है उसकी नींव रखी। और हो हानसू की माने तो उसने ये जो काबुल है जिसमें उसको काउफा कहा गया है, वेस्टर्न बैक्टीरिया और कश्मीर और दूसरे northern western part of Indian subcontinent, इन सबको ये जो है कुजुल कडफिसिस है उस उसके द्वारा ही उसको, उसकी जो टेरिटरी है वो उस वक्त फैली हुई थी। और इस कुजुल जो कडफिसिस है उसी ने ही ये जो जो पहलव और शक जो राजा थे, जो नॉर्थन वेस्टर्न पार्ट में जो राजा राज करते थे उसको आउटस्टेट कर दिया और उसकी कैपिटल जो टेरिटरी है वो अपने में मिला ली। और कुजुल कडफिसेस के बाद जो राजा बना उसमें विम तख्तों का नाम आता है और विम तख्तों के बाद जो राजा बना उसका नाम था विम कडफिसिस। जो विम कडफिसिस है उसने ही ये जो मथुरा तक अपनी जो टेरिटरी है, अपना जो साम्राज्य है वो मथुरा तक फैलाया था। Bhim issued gold coins which show considerable, considerable Indian influence unlike those of his father which included copper imitation of Roman denarii. जो विम कडफिसिस है उसके जो सिक्के हैं उससे जो इंडियन इन्फ्लुएंस है वो काफ़ी उस सिक्कों में देखा जा सकता है, लेकिन उसके पिता के कुछ जो सिक्कों मिले हैं उसमें रोमन इन्फ्लुएंस को ज़्यादा देखा जा सकता है। Bhim Kadphises was one of the few early foreign ruler who became a zealous adherent of Indian creed. जो विम कडफिसिस है, विम कडफिसिस वो पहला ऐसा राजा था जिसने भारत के जो पंथ है, जो धर्म है, उसको बड़े ही उत्साह से अपने जो धर्म है उसको, उसमें वो कन्वर्ट हो गया। वो बाद में वो शैविज्म है उसमें कन्वर्ट हो गया और अपने आप को वो पर जो माहेश्वर है, माहेश्वर की उपाधि अपने आप को दी है। अपने जो कोइन है उसमें भी उसने माहेश्वर है उसकी उपाधि दी रखी है। कडफिसिस टू है वो, उसके बाद जो राजा बना कडफिसिस टू, उसके बाद जो कनिष्क है वो वहाँ का राजा बना और जो कुषाण एम्पायर है वो पीक पर इसकी जो कनिष्क के रूल में ही वो पहुँचा था और कनिष्क जो कि कुषाण राजवंश का मोस्ट पावरफुल राजा था। He was the greatest emperor of Kushan, Kushan emperor of India. और साथ ही साथ उसका जो साम्राज्य था वो उस भारत के साथ साथ सेंट्रल इंडिया में भी काफ़ी फैला हुआ था, तो इसलिए भी ये जो कुषाण जो डायनेस्टी है उसमें कनिष्क है वो मोस्ट पावरफुल राजा माना जाता है। अब देखें तो कनिष्क की बात करें, कनिष्क है उसने भारत में और भारत के बाहर ही अपना जो साम्राज्य है वो काफ़ी फैला था। जब वो राजा बना तो कुषाण एम्पायर में जो अफगानिस्तान है और सिंध वाला और साथ ही साथ पंजाब और पार्थिया और बैक्ट्रिया वाला पार्ट है वो वहाँ उसका पार्ट था, लेकिन उसने है वो कश्मीर है उसको भी कैप्चर कर लिया और वहाँ पर एक ना जो एक टाउन है वो बनाया जिसे कनिष्कपुर नाम दिया गया। साथ ही साथ सौराष्ट्र, मालवा, राजस्थान और ये जब सब जो पार्ट है वो भी इसके साम्राज्य ही, साम्राज्य के ही एक पार्ट थे। और उसकी कैपिटल थी कनिष्क, जो कनिष्क का जो साम्राज्य था उसकी जो कैपिटल थी वो थी पुरुषपुर, यानी कि जो मॉडर्न डे पेशावर है वो उसकी जो उसका जो एम्पायर है उसकी कैपिटल थी। और उसने जो चाइनीज है उसके साथ लड़ाई की, उस, उसके खोतान और यारकंद और काशगर जैसे जो एरिया है वो ही उसने अपने जो साम्राज्य है उसमें मिला लिए। और उसका जो जब साम्राज्य अपने पीक पर था तो वो गांधार और गांधार से लेकर वेस्ट बनारस तक और ईस्ट में देखे तो कश्मीर और नॉर्थन, नॉर्थन मालवा वाला प्रांत और साउथ में देखे तो नॉर्थन मालवा तक उसका जो साम्राज्य है वो फैला था। और काफ़ी ऐसे जो इतिहासकार है उसका मानना था कि उसी से ही ये जो शक संवत की शुरुआत हुई है, ये उसी से ही जो शक एरा की जो शुरुआत है सेवेंटी टू एट सी ई में वो वहीं से ही शुरुआत होती है।
और उसके भी कुछ जो सिक्के हैं उसमें प्रमाण मिलता है कि वो बाद में वो भी अगले काफ़ी ऐसे जो इंडो ग्रीक रूलर और साथ ही साथ जो शक रूलर है उसी की तर्ज पर उसने ही भारतीय जो सिविलाइजेशन है, इंडियन सिविलाइजेशन को कैप्चर कर लिया और बाद में वो बुद्धिज्म को काफ़ी वो बढ़ावा देने लगा और साथ ही वो बुद्धिज्म में भी वो कन्वर्ट हो गया था। और उसको अशोका के बाद दूसरा दूसरा अशोक भी आप उसको कह सकते हैं, क्योंकि वो भी काफ़ी अशोक की तरह ही एक जो बुद्धिज़्म को काफ़ी फैलावा देता था और उसी ने ही ये जो जो बुद्धिज़्म है और उसी के वक्त में ही महायान और हीनयान पार्ट में वो डिवाइड हो गया था। और जो आखिरी बुद्धिस्ट जो काउंसिल हुई थी कुंडलवन में, जो कि काश्मीर उन जो हुई थी, वो कनिष्क द्वारा ही ऑर्गेनाइज की गई थी, जिसके जो चेयर है वो वसुमित्र द्वारा उसको जो है वो प्रिसाइड किया गया था। उसके प्रेसिडेंट वसुमित्र थे और जो वाइस प्रेसिडेंट है वो अश्वघोष थे उसी बुद्धिस्ट काउंसिल। और उसी में ही ये जो बुद्धिज्म है उसका महायान और हीनयान है उसमें जो डिवाइड डिवीजन हुआ वो इसी से ही हुआ है। और कनिष्क है वो आर्ट का भी बड़ा लवर रहा है, आर्ट एंड कल्चर का भी, इंडियन आर्ट एंड कल्चर का भी भाई काफ़ी बड़ा लवर रहा है। तो इसीलिए ही उसके जो दरबार है उसमें वसुमित्र, अश्वघोष, नागार्जुन, चरक और पार्श्व जैसे काफ़ी विद्वान स्कॉलर है वो भी इसी के ही राज दरबार की शोभा बढ़ाते थे। और बुद्धिज्म में कन्वर्ट होते होते उसने काफ़ी ऐसी जो बुद्धिस्ट मोनास्ट्री है वो बनाई और साथ ही साथ जो दूसरी जो ओल्ड मोनास्ट्री थी उसको रिकंस्ट्रक्ट भी उसी ने ही करवाया है। तो कनिष्क के वो वो अशोक और सातकर्णी के बाद दूसरा ऐसा राजा था जिसने इतना बड़ा जो साम्राज्य है वो फैलाया था। अब देखें तो उसके साम्राज्य में काफ़ी ऐसा जो हिस्सा है वो आ जाता है, जिसमें जो देखे तो कुषाण एम्पायर में कश्मीर है वो पूरा का पूरा आ जाता है। साथ ही साथ जो बैक्टीरिया है वहाँ तक और जो काशगर और यारकंद है, खोतान है, वो भी उसने बाद में वो कैप्चर कर लिए थे। तो इसके जो एम्पायर है वो काफ़ी बड़ा था, तो उसी से ही आप पता लगा सकते हैं कि जो अशोक और सातकर्णी है उसके बाद ये प्राचीन भारत का और गुप्त वंश के शुरुआत होते होने से पहले उसी से ही उसने काफ़ी ऐसे वेस्टर्न इंडिया और साथ ही साथ जो सेंट्रल इंडिया वाला कुछ जो पार्ट है, नॉर्दर्न इंडिया वाला पार्ट है, उसने काफ़ी ऐसे जो पार्ट है वो कैप्चर कर लिया था। और इसी से ही ये जो यूनिटी है उसकी उसकी शुरुआत करने की भी उसने एक कोशिश की। और साथ ही साथ अब देखें तो कनिष्क एक धर्मप्रिय भी राजा था, साथ ही साथ सिर्फ बुद्ध धर्म को नहीं दूसरे धर्म है उसको भी काफ़ी ऐसे वो जो जो मान देता था, जो कि हमारी जो इंडियन सिविलाइजेशन, इंडियन कल्चर है उसी का ही एक आप इन्फ्लुएंस उस पर देख सकते हैं।
उसके बाद देखें तो कनिष्क के ही काल में ये जो अश्वघोष की जो बुद्ध चरित है, बुद्ध की जो बायोग्राफी है वो अश्वघोष द्वारा लिखी गई, वो उसी के ही काल में लिखी गई है। और जो नागार्जुन द्वारा जो माध्यमिक सूत्र है वो भी उसी के ही काल में लिखा गया है। और मसुम वसुमित्र की महाविभाष शास्त्र और चरक की जो चरक संहिता है वो सब है वो इसी के ही काल में लिखी गई है। तो ये जो कनिष्क है वो कुषाण वंश का एक सबसे प्रतापी सम्राट राजा था। और उसके बाद उसकी मृत्यु के बाद जो जो उसके सक्सेसर आए उसमें वशिष्ठ है और हुविष्क है। और उसके बाद सब, सब ऐसे वीक रूलर या कोई ऐसे बड़ा राजा नहीं हुआ है। और लास्ट जो ग्रेट रूलर था, जो कैपेबल रूलर था, वो था वासुदेव, जो कि आप उसमें देखें तो वो लोग है, कुषाण भी है, वो पहले शक और ग्रीक लोगों की ही तरह वो इंडियन इन्फ्लुएंस में आ गए थे और उसी ही, उन्होंने ही ये जो हमारे जैसे जो नाम है वो भी रखने लगेंगे। ये जो वासुदेव नाम है वो शायद वो वैष्णविज्म में बिलोंग बिलीव करता था शायद, इसीलिए उसने अपना नाम वासु, जो वासुदेव वो रख लिया था। और वासुदेव की मृत्यु के साथ ही ये जो कनिष्क का जो एम्पायर, कुषाण एम्पायर, वो डिक्लाइन हो गया और जो एम्पायर है वो छोटी छोटी प्रिंसिपालिटीज है उसमें वो बट गया गुप्त एम्पायर के राइज तक। अब देखें तो इन सब जो साम्राज्य जो भारत में बने थे तो उसकी कुछ जो इम्पैक्ट है वो भारत के ऊपर पड़ी है। तो सबसे पहले जो इम्पैक्ट है वो है जो हमने इंडिया और चाइना और इंडिया और सेंट्रल एशिया के बीच एक जो कांटेक्ट है, रिलेशन है, वो बने हैं। हमने इन लोगों के साथ जो, इन लोगों ने जो हमारे इंडियन टेरिटरी के ऊपर जो ये बनाए, जो साम्राज्य जो खड़े किए हैं, तो उसी से ही क्या हुआ कि हम लोगों को सेंट्रल एशिया के साथ जुड़ने का मौका मिल गया। साथ ही साथ ये जो चाइना है उसके साथ ही हमने ये जो है वो मौका मिल गया, क्योंकि जो कुषाण एम्पायर है वो ही कुषाण शासक है, वो सिल्क रोड है उसको कंट्रोल करते थे। इसी से ही हमारा जो ट्रेड है उसको भी काफ़ी जो बढ़ावा है वो मिला है। जो रोमन एम्पायर के साथ जो हमारा ट्रेड है, जो कि हम काफ़ी उसको जो गोल्ड है वहाँ से आता था हमारा, यहाँ से हम काफ़ी ऐसी जो इम्पोर्ट है वो वहाँ से वहाँ तक करते थे। तो ये सब है वो वो भी एक जो पॉजिटिव इम्पैक्ट के तौर पर आप उसको देख सकते हैं कि जो सेंट्रल एशिया के जो प्रांत है और उनके जो किंगडम है उसके साथ हमारा जो नाता है वो जुड़ गया। साथ ही साथ चाइना के साथ भी हमारा एक मजबूत रिश्ता है वो जुड़ गया। और उसके साथ साथ देखें तो जो गोल्ड है अल्टाई माउंटेन्स में हमारी जो गोल्ड की जो नीड है वो पूरी नहीं होती थी, तो अल्टाई माउंटेन्स है वहाँ से जो गोल्ड है वो आने लगा। साथ ही साथ जो रोम का जो गोल्ड है वो भी भारत में आने लगा। तो ये उसी का ही एक इम्पैक्ट है कि जो हेलेनिस्टिक किंगडम्स यहाँ पर बने थे तो ग्रीक के साथ जो और साथ ही साथ जो रोमन ट्रेड हमारा जो होता था उसी से ही ये ये जो गोल्ड है वो यहाँ पर आने लगे। और ये यही लोगों ने जो सबसे पहला जो गोल्ड कॉइन है उसकी शुरुआत इन्हीं लोगों ने करवाई है। पहले जो होते थे वो कॉपर में और सिल्वर में और ब्रॉन्ज कॉइन्स में पहले जो कॉइन्स है वो होते थे, लेकिन उन ये जो ये इंडो ग्रीक शासक और ये सब जो शासक है कुषाण, इन लोगों ने ही ये जो गोल्ड कॉइन्स का जो शुरुआत है वो इन्हीं लोगों द्वारा की गई है। और वो they settle in India and completely identified themselves with our culture. वो भारत में वो पूरी तरह से वो सम्मिलित हो गए, हमारा जो कल्चर है उसको अपने कल्चर के रूप में ही उन्होंने जो अपना लिया। और they ultimately lost their identity in India. और इंडिया में आकर वो लोग पूरे इंडियंस ही बन गए। हमारी जो सिविल जो कल्चर है वो पूरे की पूरी तौर से उन्होंने अपने जो कल्चर है वो अपना ली। और अब देखें तो कुषाण है वो पूरा सिल्क रूट को कंट्रोल करते थे, तो हमारे ट्रेड के लिए भी काफ़ी वो इम्पोर्टेंट हो जाता था। चाइना के साथ हमारा ट्रेड, साथ ही साथ सेंट्रल एशिया की कंट्री और रोमन एम्पायर के साथ जो हमारा ट्रेड था थ्रू जो बैक्टीरिया बैक्टीरिया से होकर जो हमारा जो ट्रेड होता था, इसी में भी हमें काफ़ी मदद इस जो किंगडम है उससे मिली है। और ये शक और कुषाण शासक है उसी से ही ये जो राजत्व का जो दिव्य उत्पत्ति का जो विचार है, यानी कि जो राजा है वो दिव्य है और भगवान के साथ उनकी जो कंपैरिजन की जाती थी वो इसी के दौर में वो शुरुआत हो चुकी थी। और वो लोग संस्कृत के भी, संस्कृत लिटरेचर भी काफ़ी उसको बढ़ावा देते थे और वो पेट्रोल और कल्टिवेटेड भी संस्कृत लिटरेचर को करवाते थे, क्योंकि उस, उन्होंने ही संस्कृत को काफ़ी बढ़ावा दिया था। और ये जो सत्रप सिस्टम है, सत्रप वो इसी के ही जो है जो ग्रीक है, Indo Greek Kingdoms और शक रूलर है, उसी से ही ये जो सत्रम सिस्टम है वो उसी से ही बनी बनी है। और काफ़ी ऐसे जो रूलर है वो इंडियन रिलीजन में कन्वर्ट हो गए, वैष्णविज्म, बुद्धिज्म, उसमें काफ़ी ऐसे जो रूलर है वो कन्वर्ट हो गए। जो कनिष्क है वो प्रोबेबली बुद्धिस्ट और शैविज्म, क्योंकि उसके जो कॉइन्स है उसमें बुद्धिज्म और साथ ही साथ जो पाशुपत है यानी कि पशुपतिनाथ, उसके भी काफ़ी ऐसे जो सिक्के हैं वो मिले से। तो इसी से हमें पता चलता है कि जो कनिष्क है वो बुद्धिस्ट बुद्धिज्म में भी बिलीव करता था, साथ ही साथ जो शैविज्म है उसमें भी काफ़ी वो बिलीव करता था। अब देखें तो मिनेंडर मिनेंडर भी पूरी तरह वो जो बुद्धिज्म है उसका फॉलोअर बन गया था। वासुदेव है वो वैष्णविज्म का फॉलोअर बन गया था। तो इसी से हमें ये पता चलता है कि ये लोग है पूरी की पूरी तरह अपनी जो आइडेंटिटी खुद की है वो मिट गई थी और वो भारत है वो पूरी तरह भारत के कल्चर और भारत में सम्मिलित हो गए थे। और वो जो जो हम हमारे जो राजा महाराजा पहले के जो टाइटल लेते थे, जैसे कि परम भट्टारक, विक्रमादित्य, ऐसे जो बड़े बड़े परम महेश्वर, ऐसे जो टाइटल है वो ये लोग भी अपनाने लगे थे।
और इसी से ये जो ग्रीक लोग है उसने हेलेनिस्टिक नॉर्थन वेस्टर्न पार्ट में जब पहले वो साम्राज्य बना तो जो हमारे आर्ट एंड कल्चर है उसमें भी काफ़ी बड़ा जो रोल है उन्होंने प्ले किया है। जो हेलेनिस्टिक आर्ट है, जो पहले जो गांधार स्कूल ऑफ आर्ट है वो उस, उसकी शुरुआत है वो इन हेलेनिस्टिक आर्ट के इन्फ्लुएंस से ही वो शुरुआत होती है। और कुषाण एम्पायर में आते आते ये जो गांधार स्कूल ऑफ आर्ट और मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट जिसके बारे में हमारे आर्ट एंड कल्चर के जो सब्जेक्ट है उसमें काफ़ी वाइडली उसमें डिस्क्रिप्शन दिया गया है। तो ये जो गांधार स्कूल ऑफ आर्ट और मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट जो कि हमारे पहले जो इंडिजिनस जो आर्ट एंड कल्चर थे, जो हमारे स्कल्पचर है उसमें इन दोनों का काफ़ी बड़ा प्रभाव है वो रहा है। तो इस सब का सार ये निकलता है कि Indo Greek Kingdoms के साथ जो हमारे जो, जो हमारी टेरिटरी के ऊपर ये जो इंडो ग्रीक सकास और कुषाणास इन सब ने हमारे टेरिटरी के ऊपर जो अपने जो साम्राज्य बड़े बड़े साम्राज्य बनाए उसकी एक जो पॉजिटिव इम्पैक्ट है वो भी आप उसको देख सकते हैं। क्योंकि उस वक्त देखे तो सदर्न इंडिया वाला पार्ट है वो सातवाहन द्वारा यूनाइट था और नॉर्थन वेस्टर्न वाला जो पार्ट है वो इन जो शक लोग है और ये जो कुषाण ये सब है वो वहाँ पर रूल करते थे, क्योंकि वो आगे सातवाहन की शक्ति के चलते उस शुंग की शक्ति के चलते वो आगे नहीं बढ़ पाए। तो उन लोगों ने वहाँ जो उनका जो रूल था वो मोस्टली जो एक्सट्रीम वेस्ट और नॉर्थन वेस्टर्न पार्ट में था। तो इसी ये सब जो जगह है वहाँ पर इन सब का काफ़ी प्रभाव भी रहा है। तो ये था मेरा पूरा का पूरा video lecture northern western part after Mauryan period की। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो लेक्चर है वो अच्छा लगा होगा।